कौम सराइकी मिठा नाए नीली अजरक सिर दी छाए।
अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, क्या हाल चाल है आप सबके? क्या हो रहा है जी इतने अच्छे मौसम में? तो जी जैसे कि मौसम चेंज हो गया है, अल्हम्दुलिल्लाह अब काफ़ी बेहतर है जी। तो हम बस सुबह हो गया है, सुबह का आगाज़ किया था हमने और उसके बाद आ गई थी मेड, उन्होंने अपनी सफाइयाँ की हैं, काम किया है, मैंने ब्रेकफास्ट बनाया है और फिर हमने खाया है। और जी बस फिर मैं वॉक पे गई थी, जैसे कि आप देख रहे थे कि मैं रेडी शेडी होके वॉक पे गई थी अपनी कज़न के साथ। वहाँ से वापस आके लंच बनाया था, फिर लंच में बनाया था आलू मुर्गी का सालन, सिंपल सा सालन था जो कि आप रेसिपी देखेंगे बहुत ही मज़े का था। और ऊपर से जो हमारी सैलड होती है तड़के वाली, तो क्या ही मज़ा आ जाता है जी गाइस। तो फिर आजकल मैंने वॉक शुरू की हुई है क्योंकि जिस भी डॉक्टर के पास जाती हूँ, क्योंकि मेरे सांस फूलने लग जाते हैं थोड़ा सा मैं कोई वज़न की चीज़ उठा लूँ या कुछ भी ना, तो इससे ऐसा हो जाता है। और अम्मी के घर से आ गए थे दही बड़े, फिर मैंने शाम को खा लिए थे सारे तो नहीं, हाफ। फिर और भी घर में होते हैं अरसला और इसको दिए थे।
जी तो ये दूसरा दिन था फिर उस दिन
मैंने तड़के वाली दाल बनाई थी, मेरे पास जो वो अभी आपको सारा दिखाई थी मुर्गी का बनाया था, वो थोड़ा सा बच गया था तो वो भी मैंने इसमें ऐड किया था। ये था देसी मोम का जुगाड़, जो कि <laughs> दाल का तड़का वाली सालन बहुत अच्छी बनी, बहुत मज़े की थी, बहुत टेस्टी थी। बस ये क्या बात बताऊँ। फिर जब ये एक दफ़ा बच भी गई थी ना, फिर मैंने इसका पराठा बना लिया था। ओ हो हो, उसका तो पूछिए ही मत, वो कितना अच्छा बना था। तो बस इसका ऐसे इसकी भुनाई करके ना दाल को मैंने गलने के लिए रख दिया था, वो गल चुकी थी। फिर इसमें मैंने ऐड किया था इसको, फिर घुमा फिरा के इसको अच्छी तरह से भुनाई इसकी करके ना फिर मैंने तड़का लगाया था ग्रीन चिल्ली और चिली फ्लेक्स का, थोड़ा सा ज़ीरा था, बस जी ऑयल में तड़का दे के ये सालन रेडी की थी मैंने। और फिर दो तीन दिन बाद मैं वीडियो अपलोड करती हूँ ना, ये फिर सारी इकट्ठी करके रखती हूँ। एक ही दिन इतनी सारी चीज़ें नहीं बनाती मैं, बस एक दिन एक सालन जो बना बना, ठीक है ना, क्योंकि खाने वाले इतने ज़्यादा है नहीं, हमारी कोई इतनी बड़ी फैमिली है नहीं, तो फिर हमें एक दिन का एक सालन काफ़ी होता है। तो <laughs> बस फिर देखते रहें आप। और उस अगले दिन फिर मैं अपने मैके गई थी, वो भी आप देखेंगे इंशाअल्लाह ताला। वहाँ पे इतना ज़्यादा हमने एंजॉय किया था, लेकिन अमीर लोग बाई चांस वो भी सैटरडे संडे होता है तो फिर अपने नानों के घर जाते हैं। और लेकिन अच्छा लगा, मज़ा आया। बस मैका मैका है, कोई सुकून की जगह तो है। <laughs> बस यहाँ पे हमारी दाल रेडी हो गई थी। बस हाँ, मैं आपको वॉक का बता रही थी, वॉक करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि हाँ मैं अभी कुछ दिन हुए हैं मुझे वॉक पे जाते हुए। अब मौसम भी शुक्र है अच्छा हो गया। बहुत ज़्यादा गर्मियों में मैं बिल्कुल भी नहीं जा सकती थी। और जो जिस कज़न के साथ जाती हूँ वो भी पहले लाहौर होती थी, अब वो यहाँ पे आ गई हैं तौंसा में। तो मेरी फ्रेंड भी हैं, मेरी कज़न भी हैं, तो उनके साथ जाना मुझे अच्छा भी लगता है। इससे पहले कोई ऐसा बंदा नहीं था जिसके साथ मैं जाती। ये जी रात टाइम अम्मी के घर सोबत आ गई थी, इसमें मेरी साथ थी। भाई ने कहा मैं आपके घर देने आ रहा हूँ, मैंने कहा नहीं, क्योंकि मैं अम्मी के घर जा रही हूँ, आप वहाँ दे दीजिएगा। तो फिर क्योंकि साथ साथ घर है, आपको पता है, मैं बार बार इसलिए बता देती हूँ क्योंकि जो नए सब्सक्राइबर्स होते हैं उनको पता नहीं होता। और भाईजान ये मटका आइसक्रीम ले आए थे, यकीन करें बहुत ही मज़े की थी, बहुत ही। बस मैंने कहा भाई जान आपने जैसे हमें ठंडा यह कर दिया इतने अच्छे मौसम में ना, अल्लाह ताला आपको इतना इतनी ज़्यादा अच्छी अच्छी खुशियाँ देना, बस आप हैरान हो जाएं इंशाअल्लाह, बस आपका दिल खुश हो जाए, इतनी अच्छी इतनी प्यारी खुशियाँ आपको अल्लाह नसीब करे, आमीन सुम्मा आमीन। और ऐज़ल के जो ड्रामे थे ना, इतना ये नाराज़ हो रही थी, कहती थी कि आप ना मुझे खिलाओ। इस टाइम तो उसको दादू अपनी खिला रही थी, लेकिन इसके बाद वो नाराज़ हो रही थी कि आप ना खिलाओ, मैं खुद खाती हूँ। इसने सारी आइसक्रीम ज़ाया कर दी, कोई नहीं खाई थी। बस छोटे बच्चे ना ऐसे ज़िद कर लेते हैं। तो मैं ऐसे गपशप हो रही थी, मेरी भतीजियाँ आई हुई थी अलिशबा और अनाया, तो माशाल्लाह बहुत ही ज़्यादा अच्छा टाइम स्पेंड किया हम सब ने। और ये ड्रामे बाज मटको मेरी प्यारी प्यारी जान ऐज़ल ख़ान, बस क्या बताऊँ, जींद है जींद, ये पक्की वाली जींद है, तो इसके साथ बड़ा मज़ा आता है। ये लेट टाइम I थी, पहले थी ये नानों के घर अपने मामू को ले गया था, फिर जब ये आई तो बस फिर मज़ा आ गया था। अच्छा गाइस, ये है फिर भी बहुत ही शॉर्ट वीडियो, आपने सारी वीडियो देखनी है, स्किप कहीं नहीं करना है, बहुत ही मज़े की वीडियो है। और प्लीज़ वीडियो को लाइक लाजमी कर दिया करें, प्लीज़ कर दिया करें लाइक, और चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें। आप सबका बहुत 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 शुक्रिया। अच्छा जी, मैंने दो winter के सूट आपको शेयर कर रही हूँ, दिखा रही हूँ, क्योंकि जब सर्दियों में सूट निकाले थे ना सर्दियों वाले, तो उसमें ये दो नए सूट रखे थे। एक दिया था मुझे मामा ने येलो वाला और ब्लू वाला मैंने खुद लिया था। तो इनको मैं सिर्फ पाइपिंग कराऊंगी, मुझे लेस शेस पसंद नहीं आ रही थी, तो फिर श्रिंक किया है मैंने। अब फिर आपको दिखा रही हूँ। अब मुझे तो नहीं लगता कि कोई डिज़ाइन इसके ऊपर सूट करेगा, क्योंकि पहले से इतना हैवी हो जाता है, ऊपर से सर्दियाँ हैं, कोई शाल वगैरह भी आ जाती है या फिर कोई भी अपर फ्लीस का, तो फिर मुझे नहीं लगता कि कुछ और लगवाना चाहिए। तो बस आपसे शेयर कर दिया है मेरे सूट आपको कैसे लगे। अगर कोई डिज़ाइन करना भी है तो आप मुझे कमेंट्स करके बता दिया करें। आप दें मुझे इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।